नमस्कार साथियों आपका हार्दिक अभी नंदन है मेरे यूट्यूब चैनल अकांग्छा कलासस पर तो आज हम फैमिली एंड फ्रेंड्स थीम की दूसरी कड़ी को डिसकुस्चन करेंगे तो जैसा कि पिछली कड़ी में मैंने आपको बताया कि स्वाभाविक रूप से जो सोशियो कल्चरल एंवार्मेंट है वो नेचरल एंवार्मेंट के साथ इंटरेक्शन करता है और सोशियो कल्चरल एंवार्मेंट हम मनुस्यों से मिलकर बना हुआ है मतलब कि सोशियो कल्चरल एंवार्मेंट जो है वो एक मानव निर्मित environment है, वो एक कृत्रिम परियावरण है जो हमने प्राकृतिक परियावरण के भीतर अपनी सुविधाओं के अनुरूप तयार किया हुआ है तो साधारन तोर पर या सामान्य रूप से ये जो हमने एक कृत्रिम परियावरण या artificial environment इस natural environment के भीतर create कर लिया है तो ये अब उस प्राकृतिक परियावरण या natural environment को कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में प्रभावित करेगा या उस पर क्रिया करेगा और बदले में वो जो natural environment है वो इस socio-cultural environment या इस कृत्रिम परियावरण पर भी पर्तिकरिया देगा और इसी पर्तिकरिया का नतीजा हमने हाल ही में कोरोना जैसी बड़ी महमारी के रूप में देखा जून 2013 में हमने उत्तरकासी में हुए एक भहुत बड़े परियावरणिया आपदा के रूप में देखा जो की मेग प्रस्पुटन ये की बादल के फटने के रूप में था और इसी तरह से हम पीछे भी इसके कही पर्तिकरियात्मक रूप देख चुके हैं जिनको हम स्वाभविक तोर पर सामाजिक संगर्सों के रूप में देख सकते हैं जैसे पर्थम विश्यूद का होना दुतिय विश्यूद का होना और ऐसे ही तमाम तरह के संगर्स जो दुनिया में हो रही है तो वो कही न कहीं पर्यावरन पर्दूशन या पर्यावरन को जो हमने आगहात पहुचाया पर्यावरन उसकी पर्तिकरिया हमपर करता है क्योंकि जितना हम परियावरण को दूसित करेंगे परियावरण के संसाधन उतने ज़्यादा सीमित होते चले जाएंगे और परियावरण यह संसाधनों के सीमित होने के कारण मानव एक दूसरे से लड़ेंगे एक दूसरे को समाप्त करना चाहेंगे जिस से कि वे अधिक से अधिक परियावरणिय संसादनों पर अपना कबजा कर सके तो किसी समाज के भीतर लड़ाई जगडों का होना किसी समाज के भीतर अपराधी करण का हो जाना क्या यह सामाजिक सांसकर्तिक परदूशन नहीं है तो यहां हम क्या पाते हैं कि जब कभी प्राकर्तिक परियावरण हम पर परति करिया करता है तो हमारा समाज भी परदूसित हो जाता है और जब हम उस पर करिया करते हैं यहां मेरा मतलब नकारात्मक क्रिया से है जब हम उस पर नकारात्मक क्रिया करते हैं तो वह भी हमारे सामाजिक सांस्कृतिक परियावरण पर नकारात्मक परतिक्रिया करता है नेगेटिव रियक्षन देता है अगर हम अपने प्राकृतिक प्रियावरण के साथ पॉजिटिव रियक्षन देंगे तो वो भी हमारे साथ पॉजिटिव रियक्षन देगा यह एक अनतय करिया स्वाभाविक तौर पर चलती रहती है तो जैसा कि मैंने पीछे बात की थी कि यहां पर सबसे पहले हुमिन जोग्राफिक के संदर्ब में इस चीज को देखा जाना चाहिए तो बहुत सारे भूगोल वेताओं या जोग्राफर्स और कई अन्दे विद्वानों ने समय समय पर मनुष्य और परियावरण के बीच के संबंदों को परिभासित करने का प्रियास किया उनमें से एक थे रेटिजल महोदय 1860 के दसक में रेटिजल ने परियावरण और मनुष्य के संबंदों को कि संसलेशित अध्यन को मानव भुगोल के रूप में परिभासित किया और फिर उनके एक सिस्य हुए एलन चर्चिल सेंपल उन्हों ने भी कमोवेस इसी परिभाशा पर काम किया तो रेटिजल महोदय का मानना था कि मानव समाजों और धरातल के बीच के संसलेशित अध्यन को ही हम human geography कह सकते हैं या मानव भुगोल कह सकते हैं means a synthetic study of relations between human societies and the earth surface अर्थात प्रथिवी के साथ मनुष्य की क्या अंताय क्रियाएं चल रही हैं वही जो है मानव भुगोल को परदर्शित कर दिया फिर रेटजल मोहदय और उनके disciple इने सिश्य सेंपल ने जो है एक थियोरी को प्रस्तुत किया 1860 के दसक में उस थियोरी को कहा गया एन्वर्मेंटल डिटर्मिनिजम परियावरणिय निश्चय वाद तो यह परियावरणिय निश्चय वाद कहीं न कहीं जो मनुस्य की अर्वी स्टेज थी उसकी ओर हमारा ध्यान खीशता है और यह बताता है कि जो एकदम प्रारम भी कवस था थी जो प्राइवर्टीब सोसाइटीज थी तो उस दौर में मनुष्य परकृति के अनुसार चला करता था अनुस्य प्राइवर्टीज था अर्था प्रकृति ने जिन बात देता हूं जिन लिमिटेशन को मनुष्य या मानुच के ऊपर थोपा था मनुष्य उनी लिमिटेशन को मानता था और उनी के अकॉर्डिंग चला करता था जैसे कि प्रकृति ने मनुष्य को कोई घर बना कर नहीं दिया था तो मनुष्य प्राकृति गुफाओं में रहता था, खुले आस्मान के नीचे रहता था, पेड़ों पर रहता था जैसे मनुष्य को प्रकृति ने नदी को पार करने के लिए कोई नाव बना कर नहीं दिया तो मनुष्य उसको तैर कर पार करता था, प्रकृति ने मनुष्य को लंबी दूरिया तई करने के लिए किसी तरह के विकल नहीं दिये थे किसी तरह के गाडिया नहीं दी थी तो मनुष्य वो दूरिया चल करता ही करता था परकृती ने मनुष्य को गर्मियों में गर्मियां दी थी तो मनुष्य उन गर्मियों को सहता था परकृती ने मनुष्य को सर्दी में बहुत ज़्यादा ठंड दी तो मनुष्य उस ठिटुरन को भी सहता था तो कुल मिलाकर जिन बाध्यताओं को परकृती ने मनुष्य पर लाद दिया था मनुष्य उनका पालन करते हुए आगे बढ़ता था It means the human being was just moving according to the nature मनुष्य जो है परकृती के साथ चल रहा था तो ये जो environmental determinism है वो इस थियोरी को कहता है कि प्रारंबिक स्टेज में in the early stage human was just a slave of nature मनुष्य परकृती का दास था लेकिन धीरे धीरे इस इस इस्तिती में बदलाव आया ये इस्तिती जादा दिनों तक टिकी नहीं रह सकी क्योंकि मनुष्य का भी निरंतर विकाश हो रहा था उसकी भी धीरे धीरे बौदिक शम्ता बढ़ती जा रही थी और धीरे धीरे मनुष्य ने अपनी बौदिक शम्ता के बल पर परकृती के नियमों को समझना आरंब कर दिया अब परकृती के नियमों को क्या समझा उसने तो परकृती के नियमों को उसने ये समझा कि मनुष्य ने देखा कि पानी में सभी चीजें नहीं डूपती हैं कुछ तैरती भी हैं तो इसी से उसको आइडिया आया कि नाव बनाई जा सकती है और अगर नाव बन गई तो हमें नदियों को तैर कर पार करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी मनुष्य को आइडिया आया कि ऐसा नहीं है कि लंबी दूरियां चल कर तै की जाए गोड़ा गाड़ी प्रारंबिक वस्ता में बैल गाड़ी इनका परियोग किया जा सकता है पईये का अविश्कार हुआ मनुष्य को इस बात की समझ पैदा हुई कि जब हम किसी फूरूट को खाते हैं और उसके बीज नीचे गिरते हैं तो वो फिर से उग कर उपर आते हैं तो इससे खेती यहने किरसी की खोज हुए तो अब मनुष्य जब किरसी की खोज कर लेगा तो वो केवल कंद मूल फन उबर आधारित नहीं रहेगा मनुष्य को समझ आया कि जानवरों से केवल मीट ही प्राप्त नहीं हो सकता इन से अन्य चीजें भी प्राप्त की जा सकती हैं उन, खाद, चमढ़ा, दूद, इत्यादी तो ये वो परकृति के नियमों को धीरे-धीरे समझ रहा था आगे चलकर विज्ञान ने और भी बड़ा काम किया आर्कमिडीस जैसे व्यक्ती ने बताया कि जो वाटर है वो बायूंसी फोर्स पैदा करता है उत्पलावन बन और फिर उस बेसेस पर हमने बड़े-बड़े जहाजों का दिर्माण कर डाला राइट ब्रदर्स ने ग्रैविटी पर भी विजय प्राप्त की और वाईयान जैसी चीज बनी जेम्स वाट ने भाप के इंजिन को समझा तो ऐसी बहुत सारे अविश्कार तब हुए जब हम परकृती के नियमों को समझने लगे और फिर यहां से एक नया सिलसिला सुरू हुआ जिसे संभववाद के नाम से जाना गया पॉसिबलिजम कि परकृती में संभवनाएं मौजूद हैं आप परकृती के नियमों को समझे और उन नियमों का परियोग करते हुए परकृती में मौजूद संभवनाओं को अपने हित में परियोग कीजिए और फिर जस्ट मनुष्य ने यही करना सुरू कर दिया उसने परकृती के नियमों को समझा और परकृति में मौजूद संभावनाओं को अपने हित में परियोग करना सुरू कर दिया और फिर एक समय ऐसा आता है कि जब परकृति मनुष्य के अनुसार चलने लगती है वर्तमान समय में आप अंटार्क टिका में बैठे हुए हो और वहाँ चारो वोर ठंड है लेकिन आप अपने रूम को एक रूम हीटर जला कर गर्म रख सकते हो अब आप बाद्य नहीं है सर्दी को सहने के लिए आप उशन कटिवंदिय छेतर में बैठ कर अराम से अपने कमरे को एसी के द्वारा या एर कंडिशनर के द्वारा ठंडा रख सकते हो अब आप गर्मी सहने के लिए बाद्य नहीं है आप यहां से और अमेरिका की दूरी कुछी घंटों में तई कर सकते हैं अब आप चलने के लिए बात्य नहीं है तो इस तरह से अब परकृति मनुष्य के अनुसार चलने लगी तो इसे कहा गया humanization of the nature परकृति का मानवी करण तो यह दूसरी थियोरी थी पॉसिबिलिजम इस थियोरी को वीश्वी सतापती के प्रारंब में जो है विडाल डे लाबलास के द्वारा दिया गया था और इसमें यही कहा गया कि मनुष्य परकृति में उपस्तित संभावनाओं का दोहन करता है और परकृति में कुछ मोडिफिकेशन करके उसे अपने अकॉर्डिंग बना लेता है लेकिन फिर इस इस्ततिने मनुष्य को इंडस्टिलाइजेशन तक पहुचाया और इंडस्टिलाइजेशन के ओनवर्ड फिर इसके बहुत घहतक परिणाम निकल कर सामने आने लगी विभिन्य देशों अपने यहां पर इंडस्ट्रीज को सेट अप किया और उन इंडस्ट्रीज ने परियावरणिया और संतुलन उत्पन करना आरंब गडिया इंडस्ट्रीज ने मानव समाज के भीतर भी एक विसेश परकार का संघर्स आरंब कर दिया एक देश दूसरे देश को गुलाम बनाने पर तुलने लग गया और फिर योरॉप के देश पूरी दुनिया पर छा गए उन्होंने दूसरे देशों को अपना उपनिवेश बनाना सुरो किया स्वयम हमारा देश भारत 200 वर्सों तक अंग्रेजों का उपनिवेश रहा और अन्तत है वे जो मेत्तोकांची देश थे जिने पूरी दुनिया में अपने उपनिवेश चाहिए थे उस इंडस्रिलाइजेशन के दम पर उन देशों ने लड़ना सुरो कर दिया जो कि पर्थम विश्यूद के रूप में हमारे सामने उपस्तित हुआ उसके बाद हिटलर जैसा एक व्यक्ति जर्मनी में पैदा हुआ मुसोलली जैसा व्यक्ति इटली में पैदा हुआ और उन लोगों ने इस परंपरा को और भी आगे बढ़ाया जिसके कारण दूसरा विश्यूद हमारे सामने तत्छन परकट हो गया और फिर उस दूसरे विश्यूद ने हमें लाचोड़ा हिरोसिमा और नागासाकी पर हिरोसिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने दो पर्मानों वम किराये और यहां से एक नई युक की सुरुवात हो गई जो कि Atomic Energy पर बेस्ट था और फिर पूरी दुनिया में एक होड सुरू हो गई कि हम भी अपने यहां पर Atomic Test करेंगे परमानों परिक्षन करेंगे और यह सारे परमानों परिक्षन विभिन विक्सित देशों ने पहले किये और उन्होंने इन परमानों परिक्षनों को कहीं रेगिस्तानों में किया कहीं समुद्रों के भीतर किया तो इसका नतीजा यह निकला कि जहां ये पर्माणू परिक्षण हुए इन पर्माणू परिक्षणों या अटोमिक टेस्ट के जरिये उन छेत्रों का इको सिस्टम बरबाद हुआ है। जहां जहाई होगी। विक्सित देशों ने खासतोर पर इन्हें समुद्रों के भीतर किया। तो फिर इस पर एक नई अवधारण आई। 1920 के दशक में Griffith Taylor जो की Australian Geographer थे उन्होंने एक नई थियोरी दी जिसे New Determinism कहा गया या नव निश्चयवाद कहा गया। इसके ये थियोरी इसको हम Stop and Go Determinism रुको और जाओ निश्चयवाद के नाम से भी जानते है। तो इसके अंतरगत ये कहा गया कि देखिये भाई परकृति में संभावनाओं को उस हद तक या उस सीमा तक सरजित किया जाना चाहिए। जिस सीमा तक वे है परियावरण को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुचाती है। मतलब कि पॉसिबिलिटीज कैन भी क्रियेटेड इन नेचर विदिन दा लिमिट्स दैट डांट डैमिज एनवर्मेंट। और इसमें Stop and Go Determinism कि जब भी आप किसी एक्टिविटीज को करना चाहते हैं एनवर्मेंट के साथ कोई परियोग करना चाहते हैं तो सबसे पहले रुकिए और सोचिए कि इसके क्या नतीजे क्या दूरगामी परिणाम होंगे और उसके बाद आप आगे बढ़ें। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मानव भूबोल के संदर्व में ये तीन महत्तोपूर्ण सिधान्त दिये गए। पहला सिधान्त था Environmental Determinism, परियावरणियन इस्चाईवाद, ये सिधान्त जो है रेट जल और सैंपल ने दिया था, ये सिधान्त Naturalization of Human इनकी मानव का परकृति करण पर आधारित था। दूसरा सिधान्त था Possibilism, संभववाद, ये सिधान्त जो है लाबलास के द्वारा दिया गया था, इसने पहले वाले सिधान्त को उलट डाला और इसमे Humanization of Nature हो गया मतब परकृति का मानवी करण हो गया और इसके बाद 1920 के दसद में Griffith Taylor ने सिधान्त दिया Stop and Go Determinism, जिसमें कहा गया कि परकृति की भीतर जो संभवनाई मौजूद हैं उनका दोहन उस लिमिट या सीमा तक किया जाए जहां तक हो है परियावरण के लिए हानिकारक ना हो थैंक यू फर वाचिंग पर वाचिंग।